हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। फ्रेंड्स, हमारे western art की जो टाइमलाइन हमने अगेन स्टार्ट कर दी है, उसी को आगे बढ़ाते हुए हम लोग अब आज से अपने मेन कला आंदोलन को स्टार्ट कर रहे हैं। फ्रेंड्स, थोड़ा सा वेदर चेंज के कारण शायद मेरा गला ख़राब है, इसलिए सोच रही थी कि ये रिकॉर्ड थोड़े दिन बाद करती हूँ, लेकिन क्योंकि आपका ही लॉस होगा और मैंने बोला है कि हम जल्दी जल्दी इसको फिनिश करेंगे, जिससे कि हम लोग INDIAN ART की मतलब नेक्स्ट नेक्स्ट एग्ज़ाम का जैसे ही माहौल बनेगा तब हम INDIAN ART पे आ जाएं, ऐसा मेरा टारगेट है। तो ये आंदोलन की बात है तो इसके ये हमें बहुत डिटेल में नहीं पढ़ने होते हैं, मतलब डिटेल में तो पढ़ेंगे लेकिन इनके बेसिक पॉइंट्स बहुत ज़्यादा रहते हैं, बहुत अच्छे रहते हैं और वही हर एग्जाम्स में आते हैं, है ना। तो जो बेसिक पॉइंट्स हैं, बेसिक artist हैं, उसको हम फटाफट कवर कर सकते हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा इसमें स्पीड देती हुई जाऊंगी, कोशिश करूंगी। और इसलिए आज हमने ये REALISM जो है, यथार्थवाद जो आंदोलन है, उसको शुरू कर दिया। यथार्थवाद के बारे में हमने थोड़ा सा पहले पढ़ चुके हैं हम लोग, जब सत्रहवीं आठवीं शताब्दी का REALISM आपको बताया था कि उस समय कैसे यथार्थवाद, यथार्थवादी शैली आई थी, मतलब यथार्थवादी का स्टाइल आया था। जैसे कि हम कैरावेजियो को पढ़ा थे तो उसमें भी आपने देखा था कि किस तरह से उनने यथार्थवाद अपने आर्टवर्क में लाया था। तो वो जो होता है वो अलग होता है, लेकिन this is the art movement, ठीक है। तो थोड़ा सा ये डिफ्रेंशिएट अलग किस प्रकार से होगा वो आज हम देखने वाले हैं। कैसे, what is the difference between, ठीक है, एक टाइम का तो डिफरेंस था ही कि वो सत्रहवीं आठवीं शताब्दी में बोल रहे हैं और ये हम उन्नीसवीं शताब्दी में बोल रहे हैं, वो तो था ही, लेकिन एक जो डेफिनेशन है दोनों समय की, दोनों के आर्ट मूवमेंट की, उसमें भी अंतर है। तो वो थोड़ा सा अब मैंने ये बताया था कि जब हम डिटेल्ड बात करेंगे तब इसको डिस्कस करेंगे, तो आज ये भी देखेंगे, साथ ही उनके जो मुख्य कलाकार हैं वो भी फटाफट बस पेंटिंग के ज़रिए से आज स्टडी करेंगे, थोड़ा सा स्टाइल चेंज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको अगर कोई भी डाउट है इन चीज़ों को लेके, आजकल बहुत ज़्यादा लोग क्यूरियस हैं और पूछते हैं, अच्छा भी लगता है, कोशिश करते हैं सबको आंसर कर सकें, तो आप visual arts with Vinny group join कर सकते हो, आप instagram पे भी डीएम कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम शुरू कर लेते हैं यथार्थवाद, रियल। तो भाई जो REALISM की बात करें तो REALISM क्या था? यथार्थवाद में विषय इतिहास को छोड़कर, ध्यान दीजिए, इतिहास और विषय जो हम अभी तक बात कर रहे थे उनको छोड़कर समकालीन जीवन, कंटेम्प्ररी लाइफ का चित्रण किया है। इस चीज़ का डेमो हम बोलेंगे, इसका ट्रायल हम जो barbizon paintings में दे चुके हैं, क्या कैसे दे चुके हैं, क्योंकि हमने ये वाली बातें बहुत करी है कि किस तरह से, जो लास्ट वीडियो है उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि किस तरह से बार्बिजोन कलाकार जो कहे जाते हैं उनने समकालीन जीवन का चित्रण किया है, वो जो आसपास अपना देख रहे हैं उसको चित्रण किया है। और फिर ये भी मैंने बात करी थी कि उसी समय फ्रांस में यथार्थवाद चल रहा था जिसका प्रभाव उस पर पड़ा। तो यही यथार्थवाद था कि हम समकालीन जीवन का चित्रण इसमें आरंभ किया था।
मध्य और निम्न वर्ग के कलाकारों को सहानुभूति दी, मतलब उन वहाँ उसके artist को भी सहानुभूति दी, प्लस artist ने उन लोगों को भी सहानुभूति, उन मतलब artist जो थे उनको नॉर्मल लोगों, जो मिडिल क्लास लोग हैं उनके प्रति भी बहुत सहानुभूति थी उस समय। ऐसा उच्च धर्म वर्ग धर्माधिकारियों के प्रति वो घृणा करते थे, मतलब जो अभी तक चल रहा था, जो अभी तक हम रोमांटिसिज्म में भी इमेजिनेशंस देख रहे थे और उससे पहले भी हम देखते थे कि वो पेंटिंग जो है एक ऊंचे तबके तक सीमित रह रही थी, लेकिन अब पेंटिंग को हम एक बोलेंगे कि हम एक कॉमन मैन के उससे ला रहे हैं, तो हमको हम उनको ये लग रहा था कि हम क्यों उनका चित्रण करें जो हमारे बीच हैं भी नहीं। एक बहुत आसान बात है कि हम क्यों उनका चित्रण करें जिन्हें हमने देखा भी नहीं, हम क्यों इमेजिनेशन से ये चीज़ करें जबकि हमारे आसपास ही हमारे सब्जेक्ट्स हैं, हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं, तो हम क्यों इमेजिनेशन पे जाएं, हम क्यों हिस्ट्री पे जाएं। तो ये सारी चीज़ें जो है उनको परेशान कर रही थी और इसलिए जो है जो कला आंदोलन, जो प्रथम कला आंदोलन है यथार्थवाद, उसका निर्माण हुआ, ठीक है, है ना। तो अब यहाँ पे बात हो जाती है REALISM. REALISM का वर्ड से मैं आपको एक बात बोलूं कि हम, ठीक है, रियलिस्टिक वर्क आप बोलेंगे इस समय रियलिस्टिक वर्क होता था, तो रियलिस्टिक वर्क से आप समझो कि हाँ, जैसा जो लाइट शेड्स उनको दिख रहे हैं उसको वो काम कर रहे हैं, वो है ना, उस तरह से कि वो ऐसा एज अ फोटोग्राफिक इमेज दिख रहा है, इस तरह की अगर हम बात करें, ठीक है। लेकिन दूसरी चीज़ इस जो इस वर्ड के पीछे इसका एक और उद्देश्य वो है सब्जेक्ट इज़ रियल. एक बहुत इंपॉर्टेंट कि REALISM का मतलब जो रियल वर्ड है वो रियल वर्ड सिर्फ काम की को दृष्टि में रख के या आर्ट टेक्निक को दृष्टि में रख के GUTAV COURBET ने वो मैनिफेस्टो नहीं दिया, रियलिस्टिक मैनिफेस्टो। उनने उस वर्ड को यूज़ किस माध्यम से किया कि द सब्जेक्ट इज़ रियल, जो चीज़ हमें आसपास दिख रही है वो हमारा विषय है और हम उसको चित्रण करेंगे, ये हमारा उद्देश्य है और इसलिए हम REALISM हैं, रियलिस्टिक हैं, हम रियलिस्ट artist हैं और हमारा कला आंदोलन REALISM है। हमें रोमांटिसिज्म से घृणा है जो अभी तक चल रहा था, हमने लास्ट देखा ऑब्वियसली, मतलब इतना ज़्यादा जो फ्रांस में हम देखेंगे तो रोमांटिसिज्म था, हम वो लोग जो सपनों में जीते थे हमें उसमें नहीं, हमें हमें जो दिख रहा है, हम जिसके बीच में रहते हैं, हम उन्हें नायक बनाएं, ये वाली चीज़ें उनकी थोड़ी सी थी, ठीक है। आगे देखते हैं, जिस रूप में संसार देखा उसी रूप में उन्हें चित्रण किया। जो आदर्शवाद होता है, एक आइडियलिज्म होता है, उस चीज़ को उन्हें विरोध किया, ठीक है। उन्हें जो दिख रहा है वो उसको बना रहे हैं। एक आइडियलिटी जो कि हम एक चीज़ नॉर्मल देखेंगे, एक अकेडमिक्स होता है, है ना, अकेडमिक्स में एक आइडियलिज्म होता है कि आप ये आइडल है और आपको इसी तरह से बनाना है, है ना। राफेल्स ने जिस तरह से मेडोना बनाई, आपको आप मेडोना का चित्रण करोगे तो आप इसी तरह से करोगे। इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आइडियलिज्म में आती है। एक बोलेंगे आदर्श बन गया है जो, तो उस आदर्श का विरोध करने के लिए कला आंदोलन चालू हुए और उसी का पहला कला आंदोलन आज हम देख रहे हैं। यह विषय वस्तु की पसंद और उपचार है जो यथार्थवाद को चित्रकला में एक आंदोलन के रूप में परिभाषित करता है, जो मैं आपको पहले ही डिस्क्राइब कर चुकी हूँ कि इसका मेन पॉइंट ऑफ व्यू इसका विषय वस्तु है कि हमने इसके विषय वस्तु को क्या बोला है कि रियल, यथार्थ, वॉटेवर जो यथार्थ हो रहा है, हम जो देख रहे हैं वो इसलिए हमने उसको डिफाइन किया है REALISM, ठीक है, न कि दृश्य दिखावे या सावधानीपूर्ण ध्यान देने के बजाय, मतलब ना कि एक विजुअल हमने केयरफुली सिर्फ जो विजुअल एक्सपीरियंस, यही चीज़ बोल रहे हैं कि सिर्फ आप दिमाग में आता है यही चीज़। नॉर्मल इन जनरली जब हम भी पहले पढ़े थे तो हमको भी यही लगता था कि REALISM मतलब कि रियलिस्टिक वर्क जो आज हम बोलते हैं, लेकिन मेन जो उनका मैनिफेस्टो हुआ था वो जो नामकरण हुआ था, ठीक है, काम उन्होंने रियलिस्टिक में किया है, लेकिन जो नामकरण हुआ था उसके पीछे का उद्देश्य था कि हम रियल को चित्रण करेंगे, ठीक है। तो यही हम REALISM है जिसको जिसी के आगे की तर्ज पे हमारा इम्प्रेशनिज्म आएगा और आगे आर्ट मूवमेंट्स चालू होंगे, ठीक है। तो यही है, अब बस इतना ही था बेसिक। और कुछ रियलिस्टिक में अगर आपको लगता हो तो मेन चीज़ जो रियलिस्टिक में आ जाती है, हर चीज़ के हर आ, हर आर्ट मूवमेंट को आप सिर्फ छोटा सा डिस्क्राइब पढ़ो और उसके बाद आप उनके artist पे आओ। तो मेन artist और पियोनर जो है इसका, इनकी फ़ोटो कैसे गायब हो गई, GUTAV COURBET, ठीक है, GUTAV COURBET, इनकी फ़ोटो गायब नहीं हुई है, ये आ गए। इनका जन्म कहाँ हुआ है? इनका जन्म ऑर्नेंस रीजन में, फ्रांस स्विट्ज़रलैंड बॉर्डर जो है वहाँ के ऑर्नेंस रीजन में इनका जन्म हुआ है। ओके, GUTAV COURBET का। अब हमें मेन चीज़ क्या देखनी है, दैनिक जीवन के चित्र में गरीबों का मार्मिक चित्रण इनने किया है, ठीक है। मेन प्यूनर है। देखो रियलिस्टिक artist को हम पहले डोमियर को बता चुकी हूँ मैं आपको, है ना, ऑनर डोमियर, जिनने की बोलेंगे कैरिकेचर्स के फादर कहलाते थे, लेकिन उनने रियलिस्टिक वर्क भी किया है। उनने भी आम जीवन को अपने चित्रण में उतारा, इसलिए उन्हें भी एक रियलिस्टिक artist के उसमें हम लेते हैं, लेकिन हम उनको पहले ही पढ़ चुके हैं तो हम अभी उनके बारे में डिस्कस नहीं करेंगे। दूसरी चीज़ जो बारबीजोन के artist हैं कोरोट मिलेट, हम लोग जो उनके बारे में पढ़ चुके हैं, कोरोट को मैंने कहा था कि क्योंकि हम उनको इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि उनकी शैली में यथार्थवाद था, अभी लास्ट वीडियो में ही बात हुई है, प्लस बारबीजोन का इफेक्ट आता था, ठीक है। तो ये artist भी हैं जो रियलिस्टिक स्टाइल में कार्य किए हैं और इसलिए इन्हें भी पढ़ना है, लेकिन ये हम पढ़ चुके हैं इसलिए इसमें इस वीडियो में हम सिर्फ GUTAV COURBET की बात करने वाले हैं। बहुत छोटा सा वीडियो है, फटाफट हम बस मेन पेंटिंग्स स्टडी करके इसको ख़त्म करेंगे।
दैनिक जीवन के चित्र में गरीबों का मार्मिक चित्रण इसमें किया गया। दिख रहा है आपको, गरीबों का मार्मिक चित्रण किया गया। लेकिन what is the difference between, ये अकॉर्डिंग टू मी और जो बुक्स में भी होगा, इसमें और बार्बीजोन artist में क्या अंतर हो गया, तो सुनो। ठीक है, इनने भी गरीबों के डेली लाइफ के चित्रण किए हैं, उनने भी डेली लाइफ के, फार्मर्स के, गरीबों के चित्रण किए हैं, लेकिन अंतर ये है उनने उनकी बहुत एक ना बोलेंगे पुअर स्टेट दिखाई थी। पुअर स्टेट मतलब कि जैसे है ना, बस वो नॉर्मल जैसे आराम कर रहे हैं, हार्वेस्टर्स देखा था, आराम कर रहे हैं उसके, उनकी ग्लीनर्स देखा, तो एक मतलब बहुत दया देख के एक दया जैसी आती है। लेकिन इसमें जो है ना, इनने एक बहुत तगड़ा चित्रण किया है, मतलब उनको एक बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बताया कि though they are middle class, बस बहुत एक स्ट्रांगली कितने अच्छे, जैसे स्टोन ब्रेकर ही देख लो सामने दिख रहा है इनका, तो बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी है, ऐसा कोई वो गरीब जैसे ऐसे नहीं है, उनको एक बहुत नॉर्मल फॉर्म में उन्होंने बताया। तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है realism art movement और जो हम इनकी बात करेंगे बाकी कलाकारों की। 1848 की क्रांति में भाग लिया था GUTAV COURBET ने, जो फ्रेंच क्रांति का समय था ना, उसमें इनने भाग लिया था। धर्माधिकारियों से घृणा, ऐसी कि कम्यून का अपोज करके ना इनने भाग लिया था, ये जेल भी गए थे इसी चीज़ में। बौद्धिकता, आदर्शवादी, शास्त्रीयता, स्वतंत्रतावादी के विरोधी थे। सेम जो मैंने अभी रियलिस्टिक का बताया है कि इन सब चीज़ों के इंटेलेक्चुअल, आइडियलिस्टिक, क्लासिकल, रोमांटिसिज्म, इन सब के विरोधी थे, इसलिए ये रियलिस्टिक थे। ठीक है, रियलिस्टिक मैनिफेस्टो, ये क्वेश्चन बहुत बार आया है कि यथार्थवादी का घोषणा पत्र के लेखक कौन है, तो ये GUTAV COURBET हैं। 1855 में इनने ये लिखा था, लेकिन हम रियलिस्टिक का टाइम 1840 से मानते हैं। ठीक है, 1855 में लिखा था। प्लस इसमें क्या था, इसमें इनने एक अपना डिक्लेरेशन दे दिया था कि हम रियलिस्टिक हैं, हमारे इसमें मतलब ये वाली चीज़ जो मैं आपको पूरी कहानी बता रही थी ना कि our सब्जेक्ट इज़ क्या जो हम आसपास देख रहे हैं ये वाली चीज़, तो ये सब चीज़ें उसी का निष्कर्ष है कि उनने ये चीज़ बोली, तो उसी से हम निष्कर्ष निकाल रहे हैं कि रियलिस्टिक लोग उसी में उस तर्ज पे थे, उनकी ये सोच थी। ठीक है, चलिए, जनतंत्रीय विषय का चित्रण इनके अनुसार काल्पनिक वस्तुओं का चित्रण में कोई स्थान नहीं था। ठीक है, जो देख रहे हैं, जो डेमोक्रेटिक सब्जेक्ट है उसका चित्रण किया। इमेजरी थिंग्स जो कि बिल्कुल आप साफ देख रहे हो कि ये रोमांटिसिज्म के ऑपोजिट हैं। अगर कहीं चीज़ आ जाए कि इमेजिनेशन किसने भरता, आप रोमांटिसिस्ट artist के पास को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इन्हें कभी मत कीना क्योंकि ये पक्के विरोधी थे, उन्हें जो दिख रहा है वो उसी को चित्रण किए।
ठीक है। इन्होंने मोस्टली लैंडस्केप, क्योंकि देखो जो देख रहे हैं वही बना रहे हैं, तो क्या क्या बना सकते हैं, लैंडस्केप बनाया, सीस्केप बनाया, न्यूड्स बनाई, है ना, वो एनाटॉमी स्टडी करने के लिए न्यूड्स बनाई, स्टिल लाइफ बनाई, सेल्फ पोर्ट्रेट बनाया। तो ये उनके कुछ सेल्फ पोर्ट्रेट हैं, ठीक है, कॉर्बेट की। और, और क्या बनाया, लैंडस्केप, सीस्केप, तो ये भी देख लेते हैं। देखो ये उनका फेमस लैंडस्केप है द वेव 1869 का। और स्लीप, ये मतलब ये इनका न्यूड फिगर्स है, एक बाथर भी है इनका न्यूड। स्टिल लाइफ बनाया इनने, ये फ्रूट्स वाला सीरीज़ था 1871 में, इनने ये बहुत अच्छा बनाया था, ठीक है। काम सी, ये पूरा सीस्केप है, देखो इसका पूरा माउंटेन्स वगैरह, तो वो जो देख रहे हैं वो उसको चित्रण रियलिस्टिक वे में कर रहे थे। इनके कार्य में देवी देवताओं, पौराणिक पात्रों को छोड़कर संपादन, बिल्कुल अभी बात हुई है कि पौराणिक, हिस्टोरिकल और जो भी मैथोलॉजिकल सब चीज़ को अवॉइड किया और जो कंटेम्प्रेरी पात्र हैं, जो कंटेम्प्रेरी कैरेक्टर्स हैं, उनको देख रहे हैं। तो ये एक बहुत फेमस उनका अब्यूरियल एट ऑर्नेंस 1849, इनको मैं हिंदी में और अपन आगे डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए मतलब ये है कि देखो ये आपको दिख रहा है कंटेम्प्ररी जो कैरेक्टर्स हैं जो उस समय के समकालीन थे उसका चित्रण किया है, ना कि कोई पौराणिक कथाओं का। फिर आते हैं, इन्होंने 1871 में अपनी जेल की सज़ा पूर्ण करी। अभी मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि क्योंकि अपो अपोनेंट थे, धर्माधिकारियों के भी अपोनेंट थे और फ्रेंच क्रांति के समय इनने भी कम्यून का अपोज कुछ किया था क्योंकि ये टाइम पीरियड वही था, तो उस कारण उनको जेल की सज़ा मिली थी। जेल की सज़ा पूर्ण करी इनने 1872 में। फिर वो दिवालिया हो गए थे, ठीक है, मतलब जैसे पैसा नहीं था ना, और हो जाने पर वो फिर स्विट्ज़रलैंड चले गए और स्विट्ज़रलैंड अंतिम समय तक वो वहीं रहे। तो ये उस समय का ही जब उनका नेक्स्ट फेज़ था ना आफ्टर प्रिजन, ये जो है ट्राउट उनका बहुत फेमस पेंटिंग है 1870 में। अपोलोनियर के अनुसार एक और बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट आ रहा है, कॉर्बेट जो हैं सब नए पेंटर्स के फादर हैं, ठीक है। अब जैसे पॉल सीजैन को हम बोलते हैं फादर ऑफ मॉडर्न आर्ट, ठीक है, तो उसी प्रकार से कॉर्बेट सारे नए पेंटर्स, जो नए चित्रकार आगे आएंगे हमारे अलग-अलग आर्ट मूवमेंट्स में जो हीरो आएंगे उनके पिता हैं, मतलब उनने ही क्रांति लाई ना, बिल्कुल कि हमें जो दिख रहा है हम वो बनाएंगे। सबने तो यही किया, इम्प्रेशनिस्ट ने भी कहा कि हमें जो शेड स्टोन्स दिख रहे हैं, हमें जो इम्प्रेशन दिख रहा है हम वो बनाएंगे। क्यूबिज्म ने भी क्या किया कि हमें जो फॉर्म दिख रहा है हम उसको सिंप्लीफाई करके बनाएंगे। तो हर कोई, हर कोई ने मतलब आगे इन चीज़ को फॉलो ही किया है और इसी चीज़ को स्वतंत्र करने का श्रेय कॉर्बेट को जाता है। अब बात होती है कि अपोलोनियर, है ना, अपोलोनियर कौन थे जिनने क्यूबिस्ट का, याद कीजिए, जिनने क्यूबिस्ट का घोषणा पत्र लिखा है और उसी घोषणा पत्र में इनने कॉर्बेट को सारे नए पेंटर्स का फादर कहा था, मतलब बिकॉज कॉर्बेट ने REALISM को स्टार्ट किया था, तो वो चीज़ इनने स्टार्ट करी थी अपोलोनियर ने। तो अपोलोनियर वो हैं, जैसे कॉर्बेट ने रियलिज्म का घोषणा पत्र लिखा ना, वैसे जब हम आगे क्यूबिज्म पढ़ेंगे, पिकासो का टाइम पीरियड पढ़ेंगे, तो उसका घोषणा पत्र एपोलोनियर ने लिखा था। तो उन एपोलोनियर ने इनको न्यू पेंटर्स का मतलब कॉर्बेट कहीं ना कहीं क्यूबिज्म से भी कनेक्टेड थे। ये चीज़ को बस मैं आपको इतना छोटा से ही बताऊंगी कि वो थे। जिस तरह से आप सीजन को बोलते हो ना कि वो क्यूबिज्म को, भले हम बोलते हैं कि भाई पिकासो हैं, लेकिन फादर ऑफ क्यूबिज्म मतलब क्यूबिज्म की शुरुआत कहाँ, इधर पॉल सीजन ने ही कर दी थी। तो वही चीज़ कि कॉर्बेट भी कहीं ना कहीं क्यूबिज्म से कनेक्टेड थे। 1877 में वो स्विट्ज़रलैंड में 58 वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया। तो निधन भी इनका कैसा हुआ था, ये देखिए इनका बहुत फेमस सेल्फ पोर्ट्रेट है GUTAV COURBET का। निधन भी कैसे हुआ था कि आपको पता है दिवालिया होकर वो स्विट्ज़रलैंड चले गए थे, फिर एंड तक वहीं रहे। तो वहाँ पे उनका कुछ थोड़ा बहुत ही याद है, उनको जैसे कुछ सज़ा जैसी मिली, सज़ा नहीं होती है वो किश्त होती है ना, जैसे कि आपको इतने पैसे अब चुकाने पड़ेंगे, ऐसी मतलब इंस्टॉलमेंट्स में आपको इतने पैसे एवरी ईयर और एवरी मंथ आई थिंक ऐसा चुकाना पड़ेगा। तो जो इनकी फ़र्स्ट इंस्टॉलमेंट इनको देनी थी ना, पैसा देना था, तो उसके एक दिन पहले ही इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो वो शायद उस टेंशन से या जो भी हो अपन मान लें कि अब वो उनके पास पैसा नहीं था खाने के लिए, जो भी बहुत गरीबी स्थिति थी, तो उस कारण उनकी डेथ इतने कम उम्र में हो गई थी, ठीक है। अब उनकी कुछ फेमस पेंटिंग्स, क्योंकि हम मोस्टली आर्ट मूवमेंट्स में पेंटिंग्स को ही फोकस करेंगे आर्टिस्ट के, क्यों? क्योंकि आजकल नेट में पेंटिंग्स वाले क्वेश्चन बहुत स्कोरिंग होते हैं, पाँच पाँच छः छः मतलब छः छः क्वेश्चंस पेंटिंग में आते हैं, तो ये इनकी फेमस पेंटिंग्स आ सकती है, तो हम उनको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे विद सब्जेक्ट, है ना। तो अब आ जाते हैं सबसे पहले क्या है भाई, स्टोन ब्रेकर्स, पत्थर तोड़ते आदमी, जिनको आगे दिखा सकते हैं, दिखा चुके हैं। ऑयल ऑन कैनवास है ये, ये इनका सबसे पहला मतलब कुछ पहला वर्क, फेमस वर्क कंसीडर होता था 1849 में कॉर्बेट का, और ये सलोन में 1950 में एग्जिबिट हुआ था, ठीक है। इसमें कुछ डिस्क्राइब करने की बात नहीं है, ये पत्थर तोड़ते हुए आपके वो दिख रहे हैं, फार्मर्स हैं, वो पत्थर तोड़ रहे हैं, और इस तरह का ये पेंटिंग है जो हम बोलेंगे कि यथार्थवादी स्टाइल में कॉर्बेट का है और बहुत फेमस पेंटिंग है, ठीक है। और कुछ इसमें आपको दिख रहा हो तो मतलब और कुछ क्वेश्चन बनने जैसा लग नहीं रहा, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या आएगा, अगर आएगा भी तो इसका सब्जेक्ट आ जाएगा, इसका मीडियम आ जाएगा, इसका आर्टिस्ट आ जाएगा, आर्टिस्ट कौन से आर्ट मूवमेंट से ये आ जाएगा, इस तरह की कुछ चीज़ें आ जाएगी और कुछ है नहीं इसमें। ये एक देखते हैं ब्यूरियल एट ऑर्नन्स, जो अभी ऊपर बात करी, ऑर्नन्स में दफन 1849-50। अब आप देखोगे कि ये कुछ है तो इसमें थोड़ा सा प्रभाव ऐसा दिखता है ना, मतलब मुझे ऐसा लगा था जैसा हम लोगों ने न्यू क्लासेस में और हम रोमांटिसिज्म के, कि भाई ये सोच के कुछ किसी का बनाया गया, लेकिन ये सोच के नहीं है कि रियल है, ये रियल दफन है किसका किसका है। तो ये जो इनके ग्रैंड अंकल की डेथ हुई थी उस समय, तो वो वहाँ पे उनने ये चीज़ ऑब्जर्व करी, देखी करी और वो चीज़ उन्हें चित्रित की है, ठीक है। तो इसमें कुछ हम क्लियर से देखें तो कुछ डरावने, मतलब अजीब अजीब से भी चेहरे हैं, बहुत परफेक्ट चेहरे नहीं हैं लेकिन अजीब अजीब से भी हैं, बट क्योंकि जो उनने देखा वो उनने बनाया, तो वो चीज़ें हमको इसमें दिखने को मिलती है। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है, ये भी ऑयल ऑन कैनवास ही है, तो ये आप समझ सकते हैं कि किसका सेरेमनी चल रहा है, तो ये उनके ग्रैंड अंकल मतलब दादाजी की उस तरह से वो चल रही है। ये पेंटिंग जो है इसको क्या डिक्लेयर कर दिया था कि ये मतलब रोमांटिसिज्म का दफन है, ठीक है। तो क्योंकि रियलिस्टिक आ गए थे, रियलिस्टिक आर्टिस्ट का इतना बेहतरीन काम, और ये ये काफ़ी, ये शायद इनने ना एक चीज़ और, ये बहुत बड़ी पेंटिंग थी, एक और अभी आगे आएगी, बहुत बड़ी पेंटिंग थी, ये रिजेक्ट हो गई थी एक बार लगने में, तो फिर बाद में इनने अपना पर्सनल सलोन एग्जिबिट किया था और उसमें फिर इसको ख्याति मिली थी, ठीक है। तो इसको क्या कंसीडर कर दिया था कि भाई ये तो स्वच्छंदतावाद का, रोमांटिसिज्म का ही दफन कर दिया है रियलिस्टिक लोगों ने, ठीक है। तो रियलिस्टिक स्टाइल ने, मतलब सोचो जो आप ड्रीम करके, जो आप सोच के कल तक बनाते थे, उनने रियल जो देखा उनने उस चीज़ को बनाया और उससे काफ़ी अच्छा उस उसको बनाया। तो ये चीज़ है। आगे देखो, ये आर्टिस्ट स्टूडियो, दूसरी ये वाली पेंटिंग थी जो कि कॉर्बेट के द्वारा बनाई गई है, द artist studio Courbet ने बनाई है, याद रखना, ठीक है। और हाँ, 1855 में ऑयल ऑन कैनवस, ये भी वही पेंटिंग थी जो रिजेक्ट उसमें थी क्योंकि इनकी साइजेस बहुत बड़ी थी, ठीक है। अब इसमें क्या है, तो इसमें इनने अपने आप को अपना स्टूडियो चित्रण किया है, लेकिन इसके पीछे का एक और पेन वो है, मतलब ये लोग क्या कर रहे हैं इतने सारे, तो इनने इस चीज़ को क्या शो किया है पता है कि दो, मतलब जैसे दुनिया में दो तरह के लोग, एक सपोर्टर्स और एक हेटर्स, ठीक है। तो वो चीज़ को उनने शो किया है। देखो मैंने लिखा भी है, एक minute, Courbet life is a painter, ठीक है। कॉर्बेट की ज़िंदगी पेंटर जैसी, जीवन को एक चित्रकार के रूप में दिखाया है। उसके दाहिने हिस्से में उसके दोस्त हैं, जैसे कि देखो ये वाली जगह उसके दोस्त जैसे कि आर्ट क्यूरेटर्स थे उसके फ्रेंड, कुछ फेमस दो तीन पर्सनैलिटी भी है, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है और इतना ज़रूरी भी नहीं है, फेम मतलब इतना वो नहीं रहता है, लेकिन ये कुछ famous personality, famous art critics थे इनके फ्रेंड और कुछ, तो वो उनने इस साइड शो कर रखा है। और इस साइड उनने क्या शो कर रखा है देखो, आ, लोग ये आ, मतलब एक जो प्रोस्टिट्यूट होती है वो है, प्रीस्ट, प्रीस्ट ग्रेव, मतलब समझेंगे पुजारी, कब्र खोदने वाले, ये वाले लोग हैं। तो ये उनके हेटर्स हैं और ये उनके सपोर्टर्स हैं। अब देखो इससे एक बहुत बड़ी चीज़ सामने आती है कि इनने पुजारी को भी अपने हेटर्स में डाल रखा है। तो इससे पता चलता है कि वो धर्माधिकारियों के विरोधी थे, जो मैंने आपको पहले बोली। तो चीज़ों को हम समझेंगे ना तो हमें समझ आएगा, हमको रटना नहीं है। हम देखेंगे कि आर्ट स्टूडियो में उनने ये चीज़ का व्यंग किया है सीधा साधा, तो इसलिए कि उनको इन चीज़ों ये चीज़ें पसंद नहीं थी, तो एक तरफ वो डाल दिए, दूसरी तरफ ये डाल दिए, ठीक है। तो एक चीज़ और थी, आ, मैंने देखा था, रुको, ये जो, हाँ यही वाला, आ, ये एक डॉगी के साथ जो है ना, ये इनके कोई आ, कोई इनके शायद कोई मतलब बहुत रिच वो थे, आ, मैं भूल रही हूँ, या तो वो प्रीस्ट वही थे डॉगी के साथ, या आ, या इनके वो थे, आ, हाँ एक बोलते हैं ना, अरे रिच वो लैंडलॉर्ड होते हैं जो, वो थे। तो उस चीज़ के भी वो मतलब वो रिच पीपल से भी कोई बहुत ज़्यादा उनका वो नहीं था। तो ये कुत्ते के साथ जो है ये वो है। तो ऐसे दो तीन जो इनने अपने हेटर्स एक तरफ डाले और सपोर्टर्स एक तरफ डाले, तो ये चीज़ भी एक व्यंग करती है और ये है। तो इस तरह की चीज़ों को क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसलिए मैंने उसको बताया। देखो after the dinner at Ornans, ये भी उनका फेमस पेंटिंग है। स्कल्पचर, ये भी उनका कुछ फेमस, लेकिन इतना डिटेल हम इसको समझ नहीं सकते, क्या समझेंगे। ऑर्नन्स वाले जो जैसे burial at Ornans, dinner at Ornans, याद रखो। कैसे याद रखोगे कि इनका पेंटिंग है, क्योंकि इनका जन्म ही वहाँ पे हुआ है, तो इसलिए उनका पेंटिंग है, ठीक है। तो ये चीज़ें थोड़ी सी आप याद रख लोगे तो आपके लिए ईजी होगी। कोई डाउट हो अभी से लग जाओ, बहुत सारे लोग सक्सेस मिली है, लेकिन बहुत सारे लोग निराश भी हैं बिल्कुल, क्योंकि शायद मेरी भी कमियां हैं। बिल्कुल मैं बोलूँगी कि मेरी भी कमी रह गई होगी। अभी लास्ट टाइम जब एग्ज़ाम के समय थोड़ी तबीयत वगैरह बिगड़ गई थी, हम ज़्यादा क्लास को कंटिन्यू नहीं कर पाए थे, शायद उस कारण भी जो भी हो गया। लेकिन अब हमको वो चीज़ जो हमारा रिज़ल्ट आया उसको लेके नहीं बैठना है। अब भी अगला सेशन आएगा और अभी हमें एग्ज़ाम को क्लियर करना है, तो उस हिसाब से स्ट्रैटेजी हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। बहुत लोग बोल रहे थे कि आप थोड़ा सा स्ट्रैटेजी, तो वो हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। थोड़ा टाइम अभी जम नहीं पा रहा है और ये ज़्यादा ज़रूरी है कि हम टॉपिक्स अपने शुरू कर दें, ठीक है। आपको कोई भी डाउट हो तो बिल्कुल मैं बोल रही हूँ कि दोनों में अवेलेबल रहती हूँ, हमेशा रिप्लाई करती हूँ, तो आप बिल्कुल पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। अब जो हम अगले आएंगे तो क्या आएंगे, हम पहले इम्प्रेशनिज्म के पहले हम रेफेलाइट्स पढ़ लेंगे कि प्री रेफेलाइट्स कौन थे, प्री रेफेलाइट ब्रदरहुड कौन थे, क्योंकि एक आध बार शायद ये क्वेश्चन भी आया है। तो बहुत छोटा, जैसे कि REALISM कितना अच्छे से निपट गया, आपको लगा भी नहीं कि मुझे इतने डिटेल्ड में पढ़ना है। पुराने वाले हम पढ़ते थे लेकिन ये बहुत जल्दी निपट जाएगा, वैसे REALISM भी हो जाएगा। कुछ आर्टिस्ट याद रखो, उसका पैटर्न याद रखो बस, और कुछ पेंटिंग्स याद करो, हो जाएगा काम, ठीक है। तो अब प्री रेफेलाइट्स देखते हैं अगला, तब लेके आएंगे। तब तक के लिए bye bye, all the best, और बिल्कुल हिम्मत नहीं हारनी है।
हमें अगर मार्क्स कम आए हैं, दो मार्क्स से रहे हैं, तो हम इसलिए रहे हैं ताकि हम नेक्स्ट टाइम हमारे मार्क्स को अच्छे से हम क्लियर हो जाएं, हम अच्छे मार्क्स से क्लियर होएं, अच्छी रैंक से क्लियर हों, तो शायद वो खुशी और अच्छी हो जाएगी। इसलिए बिल्कुल मत हारो। अगर टाइम हो सकता है अभी टाइम सही नहीं था, जब टाइम आएगा हम क्लियर होंगे, लेकिन मेहनत अपनी जगह करोगे तभी होगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye, all the best.